Welcome to one information. दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि मैदा जो होता है वो किस तरीके से बनता है, किस तरीके से बनाया जाता है। स्वादिष्ट व्यंजन दोस्तों जैसे कि छोले भटूरे, समोसे, कचौड़ी, ब्रेड, मोमो इत्यादि, ये सभी को पसंद होते हैं। और जैसा कि आपने अक्सर सुना होगा कि इन ऑयली चीज़ों को ज़्यादा नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसमें ऑयल होता है और ये स्पाइसी होते हैं। इसके अलावा ये मैदे से बने होते हैं। तो आइए जानते हैं कि मैदा क्या होता है और मैदा कैसे बनता है। दोस्तों, बहुत ही कम लोगों को शायद मालूम होगा कि मैदा जो होता है वो गेहूं से ही बनाया जाता है। जिस गेहूं की हम रोटियां खाते हैं उसी गेहूं से मैदा बनाया जाता है। लेकिन गेहूं से आटा बनना और गेहूं से मैदा बनना दोनों के प्रोसेस में बहुत ज्यादा अंतर होता है। मैदा बनाने के लिए maida mill होती है। मैदा बनाने के लिए गेहूं को बहुत अच्छे से पहले साफ किया जाता है, फिर सूखे हुए गेहूं से मैदा बनाया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये मैदा जो है बिल्कुल सफेद सा दिखता है और बिल्कुल भी मटमैला नहीं दिखता है, तो ये किस तरीके से गेहूं से बनाया जाता है? तो आपको बता दूं दोस्तों कि मैदा बनाने के लिए सबसे पहले गेहूं की जो ऊपरी परत होती है उसको हटाया जाता है, जिससे कि गेहूं में मौजूद प्रोटीन और पोषक तत्व जो कि इसकी ऊपरी परत में होते हैं ये इससे अलग हो जाते हैं। और ऊपरी परत हट जाने के बाद गेहूं का जो बीज का सफेद वाला हिस्सा बचता है, तो ये गेहूं के बीज का जो सफेद हिस्सा होता है इसको अच्छी तरीके से बारीक पीसा जाता है, जो कि बिल्कुल सफेद पाउडर के फॉर्म में होता है। यही सफेद पाउडर मैदा बन जाता है। तो इस तरीके से गेहूं से मैदा तैयार किया जाता है। तो दोस्तों, इस पूरे प्रोसेस में होता क्या है कि जो गेहूं के सभी पोषक तत्व होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं और इसमें फाइबर भी नहीं होता है, जिसकी वजह से होता क्या है कि जब हम मैदा खाते हैं तो ये अच्छी तरीके से पचता नहीं है और यहाँ तक कि आंतों में भी चिपक जाता है। और इसीलिए कहा जाता है कि मैदे से बनी हुई ज्यादा चीजें अगर खाते हैं तो पेट संबंधी समस्याएं भी शुरू होने लगती हैं। तो I hope कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, इंटरेस्टिंग लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। हमारे इस चैनल one information में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching. फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.